कहते हैं जब जहाज में सुराख होती है तो सबसे पहले चूहे भागते हैं। क्या चीन के जहाज में सुराख हो गई है, जिसके बाद उसके साथी एक एक कर साथ छोड़ना शुरू कर रहे हैं। अब Nepal ने भी भारत के लिए लिया बड़ा फैसला। तो वहीं यूरोपीय यूनियन को फोन करा था जिनपिंग ने, लेकिन फोन पर ही जिनपिंग को मिल गया बड़ा झटका। रही सही कसर बाद में पूरा कर दिया यूरोपीय यूनियन ने। आखिर क्या बात हुई है और यूरोपीय यूनियन ने क्या निर्णय लिया है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। हमने आपको अपनी न्यूज में बतलाया था कि किस तरह से चीन के विदेश मंत्री यूरोप के दौरे पर गए हुए थे। हालांकि बिना बुलाए वो यूरोप के दौरे पर निकल गए थे, इस आशा से कि उनकी व्यापार, उनकी अर्थव्यवस्था को थोड़ी राहत मिलेगी, क्योंकि भारत के एक पहल के बाद सब देशों ने उसके ऊपर एक से बढ़कर एक बैन लगाना शुरू कर दिया है, जिसकी वजह से अर्थव्यवस्था चरमरा गई है। हालांकि जिस महामारी का फायदा उठाने की कोशिश चीन कर रहा था, वो महामारी का असर उस पर तो कम दिखा, क्योंकि ऐसा भी कहा जा रहा है कि उसने तैयारी पहले से कर रखी थी, लेकिन उसका दुष्प्रभाव जरूर दिखने लगा, क्योंकि जो यूरोप उसकी अर्थव्यवस्था की रीढ़ हुआ करता था, उसने भी प्रतिबंध लगाने शुरू कर दिए। उसने भी चीन से आयात को बंद करना शुरू कर दिया, चीन के लिए दरवाजे बंद करने शुरू कर दिए, जिसकी वजह से चीन ने अपने विदेश मंत्री को बिन बुलाए उन सब के दरवाजे पर भेजा, लेकिन वहां पर भी विदेश मंत्री को अपमान ही मिला। France ने तो बड़े ही गंदे तरीके से अपमानित करा था चीन के विदेश मंत्री को, लेकिन क्या करें, पैसे का मामला है। ऐसे में अमेरिका भारत से चोट खाए चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने खुद फोन मिलाना शुरू कर दिया और उन्होंने यूरोपीय यूनियन के कई देशों से बातचीत करी, लेकिन वो भी बेनतीजा साबित हुआ, क्योंकि अब यूरोपीय यूनियन ने साफ-साफ एक संदेश जारी किया है चीन के नाम पर कि चीन की इस तरह की दादागिरी और दोगलापन नहीं चलेगा। चीन एक तरफ पैसे कमाना चाहता है, व्यापारिक रिश्ते ठीक रखना चाहता है, वहीं दूसरी तरफ दुनिया पर धौंस जमाना चाहता है। ये चीजें यूरोपीय यूनियन बर्दाश्त नहीं करेगी। ऐसे में धीरे-धीरे यूरोप में जितने भी चीन के व्यापार चल रहे हैं उसको बंद कर दिया जाएगा और यूरोप का मानना है कि वो उसके लिए विकल्प तलाशेंगे कि चीन का विकल्प कौन हो सकता है। वैसे यूरोप को अब चीन का विकल्प भारत दिख रहा है। ऐसे में शी जिनपिंग के लिए बड़ी मुसीबत हो गई है, क्योंकि जिस चीज़ का वो फायदा उठाना चाहते हैं वो चीज़ तो अब उनको बड़ा नुकसान दे रही है। साथ ही साथ उसके सबसे बड़े दुश्मन भारत को दुनिया के सामने अच्छा भी बना रही है और उसकी कद को भी बढ़ा रही है। संयुक्त राष्ट्र संघ में परमानेंट मेंबर होने के बावजूद चीन के साथ बड़ा ही बुरा सलूक हुआ, उसे रोना पड़ रहा है। तो वहीं भारत एक अस्थायी सदस्य है, फिर भी उसकी बातों का महत्व संयुक्त राष्ट्र संघ ज्यादा दे रहा है। ऐसे में कहीं ना कहीं चीन को अपनी गिरती हुई अर्थव्यवस्था और गिरती हुई साख को लेकर बड़ी चिंता हो गई है। वैसे चीन का धरातल में जाने का ये शुरुआत बस अभी आरंभ पर ही है, इसका और भी पतन होना है। अगर चीन ने लड़ाई बढ़ाई, चाहे वो भारत के साथ हो या अमेरिका के साथ हो, तो पूरी दुनिया लगभग एक तरफ हो जाएगी और चीन का प्यारा मित्र जैसे कि पाकिस्तान और हो सकता है कि उत्तर कोरिया चीन के साथ रह जाए। हालांकि ऐसी खबरें भी आ रही हैं उत्तर कोरिया के बारे में कि वह खुद खफा हो गया है चीन से। कुल मिलाकर कहें तो लगभग पूरी दुनिया एक तरफ है और चीन एक तरफ है। Nepal की जनता अब खुद Oli सरकार के खिलाफ हो गई है और Nepal की जनता ने इस बार करारा झटका दिया है प्रधानमंत्री केपी शर्मा Oli को। दरअसल केपी शर्मा Oli ने इस बार चीनी राजदूत के इशारे पर एक नया कारनामा किया था, या ये कहें कि उनकी सरकार के एक अहम मंत्री का खास रोल था। वैसे यह कहने की जरूरत नहीं है कि अहम मंत्री ने जरूर चीनी राजदूत के दबाव पर ही यह काम किया होगा। बात दरअसल यह है कि चीन में, Nepal में अब बच्चों को ये पढ़ाया जाने वाला था कि भारत और Nepal दोस्त नहीं है, उनके साथ विवाद है, हमारी जमीन भारत ने दबा ली है और हमारा असली नक्शा ये है। यानी कि पूरा विवादित और मनगढ़ंत चीज़ों को एक किताब का रूप दे दिया गया था और यही बच्चों में बांटना था। दरअसल इसके पीछे भी एक बड़ी राजनीति है जिसमें चीनी राजदूत होउ यानकी की बड़ी भूमिका है, क्योंकि होउ यानकी को ये समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर Nepal की गोरखा समुदाय भारतीय सेना में क्यों शामिल होती है। उन्हें लगता है कि इन दोनों के बीच के लगाव संस्कृति और पुरानी नीतियों की वजह से है, इसलिए सबसे अच्छा है कि सबसे पहले जड़ों के मन में विवाद और घृणा को भरो। यह किताब यही काम करने वाली थी। लेकिन अब जब चीन खुद Nepal की जमीनों को हड़प रहा है और उसकी मीडिया वहाँ के लोगों को दिखला रही है, तो नेपाली समुदाय में भी अब जागृति आ गई है। वह भी समझ रहा है कि Nepal के लिए अच्छा कौन है, बुरा कौन है। मंत्री महोदय, Nepal के शिक्षा मंत्री, जिन्होंने अपनी छवि बनाने के लिए कहा जा रहा है कि इस किताब को छपवाया, वे देश के शिक्षा मंत्री हैं गिरिराज मणि पोखरल, और उन्होंने कहा है कि किताब का प्रकाशन भारत की कार्रवाई के जवाब में किया गया। उनका कहना था कि भारत ने पिछले साल काला पानी को अपनी सीमा में दिखाते हुए नक्शा जारी किया था। Nepal काला पानी को अपना बताता है, तो Nepal की नई किताब में बच्चों को Nepal के क्षेत्र में पढ़ाया जा रहा है और सीमा विवादों का जिक्र भी किया गया है। लेकिन इन सब के बाद तुरंत कैबिनेट बैठक बैठी और उस कैबिनेट बैठक ने बड़ा जोरदार तमाचा मार दिया है मंत्री महोदय के चेहरे पे। दरअसल बात यह है कि कैबिनेट को समझ में आ गया है कि नब्ज Nepal की जनता का भारत की तरफ है। ऐसे में इस तरह से करके भारत के साथ Nepal के रिश्ते और भी ज्यादा खराब होंगे। साथ ही साथ चीन के ऊपर भारत का पलड़ा भारी देखते हुए अब Nepal भी नहीं चाहता है कि भारत के साथ उसके रिश्ते खराब हो। इस वजह से इस किताब के वितरण पर रोक लगा दी गई है और इसके विषय वस्तु पर विदेश मंत्रालय से लेकर भू प्रबंधन मंत्रालय ने गंभीर आपत्ति जताई है। कैबिनेट ने न केवल इस किताब का वितरण रोकने के लिए बल्कि इसके प्रकाशन पर भी रोक लगाने को कहा है। उम्मीद है कि Nepal की जनता भारत के साथ अपने सांस्कृतिक और ऐतिहासिक रिश्ते को बनाए रखने के लिए अपनी सरकार पर दबाव देगी, साथ ही साथ Nepal को चीन के हाथों से बचाने की कोशिश भी करेगी। आपको क्या लगता है, Nepal की जनता जागकर केपी शर्मा Oli सरकार के होश ठिकाने लाएगी? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं।